नमस्कार, SME express में आपका स्वागत है। हाल ही में फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने अपना सिक्स्थ कंसेक्यूटिव बजट पेश किया। इस इंटरिम बजट से किस तरह की डायरेक्शन और सिग्नल्स मिले हैं, साथ ही इसके क्या मायने हैं msmes के लिए, इसी को हम समझने की कोशिश करेंगे। हमें इस सेशन में ज्वाइन कर रहे हैं Lakshmi Venkatraman Venkatesan, founding and managing trustee, Bharatiya Yuva Shakti Trust B Y S T, Mukesh Mohan Gupta, president Chamber of Indian Micro Small and Medium Enterprises C I M S M E, और doctor H P Kumar, director external affairs, Power to S M E, former C M D N S I C. आप सभी का शुक्रिया, thank you. शुरुआत लक्ष्मी जी आपसे। लक्ष्मी जी, जैसे इलेक्शन ईयर के बावजूद एफ एम ने इंटरिम बजट में किसी भी तरह के पॉपुलिस्ट अनाउंसमेंट को अवॉइड किया है। देखा जाए तो msmes सरकार के फोकस एरिया में है, इनका सोशल और इकोनॉमिक फ्रंट पर अहम योगदान रहता है। क्या आपकी इंटरिम बजट से कुछ खास उम्मीद थी किसी तरह की? वैसे फुल बजट तो जुलाई में आना ही है।
As an interim budget, I think this is a good one because it has the continuity of the acts, policies, and programs that have been put in place for the last several years. And that's how an interim budget should be. Actually, what I was hoping for is a little bit more clarity or a detailing. Uh, for example, M S M Es are being trained uh, to compete globally, and that is a good continuity and we need to have it. But exactly how will you implement it at the ground level, at the grassroots level, particularly with women entrepreneurs and rural entrepreneurs? Because if you see today, a study shows uh, that we did that more than forty-four percent of women continue to struggle uh, to set up their businesses. So we need to be able to really know how to access and support these women entrepreneurs and rural entrepreneurs. So while continuing to support M S M Es to be globally competitive and domestically competitive is a good idea, I think we need to have more clarity and more detailing of exactly how it will be done on the ground.
Mukesh ji, budget का फोकस कंसिस्टेंसी, फिस्कल कंसोलिडेशन के साथ कैपेक्स आउटले पर रहा है। आप मानते हैं कैपेक्स पर जोर से इकोनॉमिक एक्टिविटीज को बूस्ट मिलेगा और इसका मल्टीप्लायर इंपैक्ट भी होगा। साथ ही पॉपुलिस्ट अनाउंसमेंट ना करना क्या सरकार के कॉन्फिडेंस को बताता है?
मैं तो ये कहूँगा कि जो msme है या कोई भी सेक्टर है, हम आज msme की बात कर रहे हैं लेकिन और भी सेक्टर्स हैं, फार्मर्स हैं या दूसरे सेक्टर्स हैं, सबकी एक्सपेक्टेशन होती है बजट से। लेकिन सरकार का जो कॉन्फिडेंस है वो ये दिखाता है, ये पॉपुलिस्ट बजट भी ला सकते थे इस समय, बहुत सारे ऐसे अनाउंसमेंट कर सकते थे जिससे जनता खुश होती और लोगों को लगता कि चलो ये तो बहुत अच्छा हो गया, अब वोट हमें बीजेपी को देना है। पर शायद सरकार का ये कॉन्फिडेंस है, उन्होंने पहले ही इतने सारे अनाउंसमेंट कर रखे हैं। खासतौर से मैं msme के लिए बताऊं अगर तो सौरभ जी देखिए, दो बहुत ही मेजर अनाउंसमेंट का मैं जिक्र करना चाहूंगा। एक है कि सरकार ने पहले कहा था कि भाई दो करोड़ से बढ़ाकर हम कोलेटरल फ्री लोन की लिमिट जो है पांच करोड़ कर देते हैं। पिछले बजट में एक अनाउंसमेंट किया था जहां पर सेक्शन तैंतालीस बी एच लाया था, जो आ, सरकार लेकर आई थी और कहा था कि भाई अब अगर कोई माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस का पेमेंट डिले करता है as provided under section fifteen of the M S M E D act, तो उनको वो समझो वो पूरा का पूरा खर्चा प्रॉफिट में जोड़ दिया जाएगा जो इस साल के जो असेसमेंट ईयर है उससे एप्लीकेबल होगा। मैं समझता हूँ कि ये दो बड़े अनाउंसमेंट सरकार ने पहले ही कर दिए थे। हम मांगता तो और बहुत कुछ चाह सकते हैं, लेकिन इस सरकार में भी देखिए नारी शक्ति पर जोर दिया है, रूफटॉप सोलर पर जोर दिया है, पीएम आवास पर जोर दिया है। ये सभी जो मेजर है, मैं समझता हूँ कि msme sector के लिए तो खास तौर से इस इंटरिम बजट में भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली सरकार ने बहुत कुछ देने की कोशिश की है। लेकिन हाँ, ये बात सही है कि ये पॉपुलिस्ट बजट लाने से सरकार बची है।
डॉक्टर कुमार, इंटरिम बजट से आप क्या उम्मीद कर रहे थे, या फिर इंटरिम बजट ऐसा ही होना चाहिए?
आपने बिल्कुल सही कहा कि इंटरिम बजट ऐसा ही होना चाहिए। इंटरिम बजट में इंटेंशंस और रोड मैप होना चाहिए, ना कि एलोकेशंस और स्पेसिफिक स्कीम्स। और हमारी उम्मीद से डिफरेंट था ये, क्योंकि हमारी उम्मीद ये थी कि बजट पॉपुलिस्ट हो सकता है क्योंकि इलेक्शन ईयर है, परंतु फिस्कल कंसोलिडेशन की जो आपने बात की उस पर गवर्नमेंट ने बिल्कुल पूरी तरह ध्यान दिया है और फिस्कल डेफिसिट को पाँच पॉइंट एक तक कंट्रोल करने में जो इंटेंशन शो की है बहुत बहुत ही सराहनीय है। आप किसी इंडस्ट्री में देख लीजिए, जब हम इन्वेस्टमेंट करते हैं एसेट में, कोई मशीनरी में या प्लांट एंड मशीनरी और किसी बिजनेस के लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स में, तो उसमें एसेट टर्नओवर रेशियो देखिए चार पाँच छः सात आठ दस परसेंट तक भी, पति दस टाइम्स तक भी जाता है। तो अगर किसी में आपने एक करोड़ रुपए इन्वेस्ट किया तो उसकी टर्नओवर हम मिनिमम एक्सपेक्ट करते हैं कि चार पाँच छः करोड़ तो होगी। तो चार से पाँच गुना छः गुना, और डिपेंड करता है इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री या सेक्टर टू सेक्टर, ये मल्टीप्लाई करता है। अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा तो कैपिटल एक्सपेंडिचर लगाने से, कैपेक्स करने से, वो चाहे रेलवेज नेटवर्क हो या पोर्ट्स हो या हाईवेज हो या और तरह के जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं, उसमें जो उसके इम्प्लीकेशंस होंगे, उसके जो फलस्वरूप जो एक्टिविटी जनरेट होगी, इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होगी, वो कई गुना होगी। उससे ट्रेड होगा, बढ़ेगा, उससे कॉन्ट्रैक्चुअल कॉन्ट्रैक्टर्स की इनकम बढ़ेगी, उससे लेबर इंगेज होगी। तो ये सारे सेक्टर्स को जो इकोनॉमी के इकोनॉमी के बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर है, इन सबको फायदा होगा।
लक्ष्मी जी, अमृत काल की स्ट्रैटेजी के तहत इंटरिम बजट इस बात पर जोर देता है कि सरकार timely, adequate finances, relevant technologies के साथ अप्रोप्रिएट ट्रेनिंग MSMEs को मुहैया कराए। देखा जाए तो फिनटेक फाइनेंसिंग में नए रास्ते खोल रहा है, टेक्नोलॉजी गेम चेंजर है, तो नए दौर के लिए स्किल्स रेडी करना जरूरी है। आपकी क्या राय है?
As uh, B Y S T, we focus a lot on the micro. We focus a lot on women entrepreneurs. We focus a lot on the rural entrepreneurs. So the question always arises is, what and how is this ecosystem going to be connected to the people at the ground level? If you ask that question, then once again, I would say that a lot more sensitization about all these good policies which are outlined in the budget for, as you correctly say, whether it is solar uh, rooftop uh, implementation or whether it is in terms of access to financing or in terms of making them globally competitive, all good ideas and policies. But there is an important step that needs to be taken as to how to disseminate, disseminate and sensitize people at the ground level about what these policies are. Otherwise, if you look at it, a recent survey showed us that eighty-five percent of women entrepreneurs continue to face a problem in accessing uh, bank financing. Even if you were to take technologies, there's a lot of opportunities for and a lot of good innovation that is happening at the ground level. How do you find these innovating entrepreneurs? How do you take uh, innovation that is happening at the small towns and rural areas? How do you aggregate them? How do you scale them? And then how do you uh, build them as part of the value chain?
Doctor Kumar, interim budget में MSMEs को सपोर्ट पर जोर है ताकि वो ग्रो कर सकें और ग्लोबली कंपीट कर सकें। इसमें रेगुलेटरी एनवायरनमेंट को भी उसके हिसाब से तैयार करने की बात है। आप कैसे देखते हैं?
तो अगर हमें इंपोर्ट सब्सटीट्यूट करना है और इन आइटम्स को कंट्री में मेक इन इंडिया के तहत बनाना है और ग्लोबली भी कॉम्पिटिट करना है, ग्लोबल मार्केट्स में अपनी प्राइसिंग को ठीक करना है, तो हमें नेचुरली फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में कॉस्ट की तरफ ध्यान देना होगा। अब गवर्नमेंट ने जो लॉजिस्टिक्स कॉस्ट को कम करने के लिए कुछ कदम उठाए हैं, इस इंटरिम बजट में भी उठाए हैं, परंतु क्रेडिट और फाइनेंस के ऊपर बहुत अधिक कोई फोकस नहीं दिखा है इसमें, चूंकि ये इंटरिम बजट था मुझे लगता है। तो एक ये प्रॉब्लम जो बैंकों से क्रेडिट की बनी हुई है, इसको थोड़ा और ध्यान देने की ज़रूरत है।
तो इनको इसको कम किए जाने की ज़रूरत है। जहाँ तक टेक्नोलॉजी की बात है, टेक्नोलॉजी से नेचुरली फ़ायदा होगा और हो रहा है। ये फिनटेक कंपनीज अपने अपने तरीके से डिफरेंट मॉडल्स के द्वारा क्रेडिट डिस्पेंसेशन कर रही हैं, परंतु इसका बेनिफिट बहुत छोटे छोटे माइक्रो और इनफॉर्मल सेक्टर को ज़्यादा हो रहा है। तो उनको हम अगर हम जी एस टी बेस्ड लेंडिंग करने का कोई एक मेथड निकालें फिनटेक के माध्यम से और आर बी आई इसके ऊपर एक पॉलिसी फ्रेमवर्क लेके आए।
मुकेश जी, ऐसा माना जा रहा है कि इंटरेस्ट रेट्स में भी इन जनरल नरमी का ग्राउंड तैयार किया गया है। क्या इंप्रूव्ड फिस्कल नंबर से आप ब्याज दरों में नरमी आती देखते हैं?
ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर ने इस इंटरिम बजट में जो फिस्कल डेफिसिट है उस पर काफ़ी जोर दिया है और ये बात सही है कि जो नंबर हैं वो भी रिवाइज किए गए हैं। जब डेफिसिट कम होगा तो सरकार को जो बोरोइंग है वो कम करनी पड़ेगी, तो डिमांड अगर कम होगी सरकार की तरफ से तो नेचुरली इंटरेस्ट रेट कम होंगे। और शायद सरकार चाहती भी यही है, सरकार चाहती है कि जो प्राइवेट सेक्टर है वो इन्वेस्टमेंट में आ गया है। पर मुझे लगता है कि शायद सेकंड क्वार्टर से इस फाइनेंशियल ईयर के आने वाले ये इंटरेस्ट रेट्स में हम शायद देख पाएँ कि ये इंटरेस्ट कुछ कम हो। Naturally Reserve Bank of India को ग्रोथ और इन्फ्लेशन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इन इंटरेस्ट रेट्स पर कोई डिसीजन लेना है। तो मुझे लगता है कि सरकार ने तो अपना शायद अब काम कर दिया है, अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बारी है कि वो हम MSMEs को खास तौर से, मैं तो यही कहूँगा कि कुछ सस्ते रेट पर कुछ हमें लोन अगर उपलब्ध कराने में हमारी कुछ मदद कर सकें।
अगर कंट्री में आपने इन्फ्लेशन को कम किया तो इसका बेनिफिट मिलेगा हमें कॉस्ट ऑफ क्रेडिट के ऊपर भी, और इन्फ्लेशन कम होने से जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो अपने आप आर बी आई की पॉलिसी के तहत भी कम होगा, उसमें बैंक रेट भी कम होगा और ओवरऑल बैंक्स जो हैं वो अपने लेंडिंग रेट्स को भी कम करेंगे। तो ये एक कंसोलिडेटेड एफर्ट होगा, फिस्कल कंसोलिडेशन और इन्फ्लेशनरी चेक, ये दोनों मिला के।
लक्ष्मी जी, ट्रेडिशनली हमारे यहां पर are and D पर ज्यादा फोकस नहीं रहा है, लेकिन interim budget research and innovation या यूं कहें अनुसंधान पर जोर देता है। प्राइवेट सेक्टर में रिसर्च और इनोवेशन को कैसे बल मिल सकता है?
R and D is the foundation for economic growth, and India has invested wisely right now in this budget in building several national labs and so on, in and, uh, increasing the access to funding for that. But let me see, look, look at the other side. How do we create and support grassroots innovations, which is what you need on a daily basis, whether it is in the rural areas or even for women entrepreneurs? There, the auton- autonomous bodies like the National Innovation Foundation and bodies like B Y S T Actually look at and specifically focus on innovation at the grassroots. If you talk about innovation really supporting uh, at the grass, grassroots level, then it's not really about a unicorn sitting in Bangalore. It is really about uh, tribal areas like Raigada or places like in Uttarakhand or in uh, places like Sikar in Rajasthan. You have to look at these small towns and villages. There is a lot of innovation happening there because there is access to social media, because young people are more digitally aware and they are thinking about uh, ideas.
Lakshmi ji, आप ग्रास रूट की बात कर रहे थे। आजकल focus districts as export hubs, local to global, O D O P और लगता है इनोवेशन के इस कदम से नई संभावनाएं खुल सकती हैं। Mukesh ji, interim budget green energy की बात कहता है in order to meet the commitment for net zero by twenty seventy. इसमें MSMEs की, इंडस्ट्रीज की भूमिका खास रहने वाली है। हाल ही में रैंप के तहत ग्रीन अडॉप्शन और सर्कुलर इकोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए गिफ्ट और स्पाइस स्कीम उतारी गई हैं। आपका क्या आंकलन है?
जो ग्रीन स्कीम है, जिसको ये गिफ्ट स्कीम जिसका शॉर्ट नेम है, वो तीन तरह से मदद करेगा शायद MSMEs की। एक तो ये जो ग्रीन टेक्नोलॉजी एडॉप्शन में मदद करेगा, साथ में इसमें इंटरेस्ट सबवेंशन की बात की गई है और ये भी कहा गया है कि ये जो इसमें जो भी फैसिलिटी मिलेगी वो क्रेडिट गारंटी सपोर्ट के साथ मिलेगी, यानी जो C D T M S C है उसी तरह से इस green investment and financing for transformation scheme यानी गिफ्ट स्कीम में भी ये मदद की जाएगी। जो स्पाइस स्कीम है जिसकी आप बात कर रहे हैं, जो मैं समझता हूँ कि शायद सरकार की पहली ऐसी स्कीम है which is for circular economy, इसके द्वारा क्रेडिट सब्सिडी दी जाएगी MSMEs को खास तौर से। तो ये दो स्कीम और साथ में जो ऑनलाइन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सिस्टम है वो वाली स्कीम भी, इसकी कुछ डिटेल निटिग्रिटी आनी अभी शायद बाकी है, बट मैं समझता हूँ कि ये जो हमारा विजन है ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का कि net zero by twenty seventy, ये इनको अचीव करने में ये दो स्कीम बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका निभा सकती है।
आइए आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर कुमार, रूफटॉप सोलराइजेशन के जरिए एक करोड़ हाउसहोल्ड्स तीन सौ यूनिट्स फ्री इलेक्ट्रिसिटी हर महीने ले पाएंगे और सालाना पंद्रह से अट्ठारह हजार रुपए सेव कर सकेंगे। साथ ही सरप्लस सेल भी कर सकेंगे डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को। वहीं सोलर एनर्जी एडॉप्शन को MSMEs में कैसे प्रोत्साहित किया जा सकता है, इससे यूनिट्स की इस कॉम्पिटिटिव दौर में ऑपरेशनल कॉस्ट भी कम हो सकती है।
अगर वो बोरोइंग करके रूफटॉप के लिए इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उनकी बोरोइंग कॉस्ट में ही फिर इंटरेस्ट चला जाएगा और जितना बचेगा वो उससे कंपनसेट नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए अगर कैपिटल सब्सिडी की एक बहुत ही यूजफुल स्कीम जिसमें पहले खर्चा ना करना पड़े, आपको रीइंबर्समेंट ना हो, आपकी तरफ से पहले जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है उसको सीधे डायरेक्टली गवर्नमेंट की सब्सिडी से अगर मीट किया जा सके सब्सटैंशियली, मैं ये नहीं कह रहा कि पूरा, सब्सटैंशियली, तो इससे इम्प्लीमेंटेशन आसान होगा। दूसरी बात, सोलर पैनल लगाने के लिए जो अवेलेबिलिटी ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर है या जो वेंडर्स हैं, जो जो कंपनीज हैं जो इसका काम करती हैं, उनको भी अपनी कैपेसिटी बिल्ड करने की ज़रूरत होगी।
Doctor Kumar, tourism sector pandemic के दौरान was the first to be impacted and last to recover. उसके बाद रिवेंज टूरिज्म से काफी हलचल रही है। इंटरिम बजट टूरिस्ट सेंटर्स के कॉम्प्रिहेंसिव डेवलपमेंट की बात कहता है। मिडिल क्लास काफी ट्रैवल कर रहे हैं और टूरिज्म में स्पिरिचुअल टूरिज्म के माध्यम से नए मौके आ रहे हैं। इससे लोकल एंटरप्रेन्योरशिप को काफी बूस्ट मिल सकता है। इन नई संभावनाओं के लिए आप msmEs को क्या कहना चाहेंगे? इस क्षेत्र में वैसे काफी संख्या में msmEs हैं।
तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है टूरिज्म को और बढ़ाने की, टूरिस्ट सेंटर्स को और अट्रैक्टिव बनाने की, उसमें कैपिटल एक्सपेंडिचर को इंसेंटिवाइज करने की, वो बहुत अच्छी पॉलिसी है। और ये टूरिज्म इसलिए बढ़ेगा क्योंकि यहाँ पे स्पिरिचुअल टूरिज्म आपने बताया, मेडिकल टू हेल्थ टूरिज्म है, वो ऑलरेडी काफ़ी बढ़ता जा रहा है धीरे धीरे, काफ़ी कंट्रीज से लोग आ रहे हैं हेल्थ और मेडिकेशन और अपने फिजिकल फिटनेस के लिए। और अब तो प्रधानमंत्री जी ने ये भी कहा है कि आप अपनी मैरिजेस को भी इंडिया में ही, अपने कंट्री में ही करें, तो जो डेस्टिनेशन वेडिंग्स हो रही हैं फॉरेन कंट्रीज में, उनका भी शिफ्टिंग होना चाहिए।
लक्ष्मी जी, एयर कनेक्टिविटी को tier two, tier three cities में उड़ान स्कीम के तहत मजबूती मिल रही है। वहीं चालीस हजार नॉर्मल रेन बोगीज को वंदे भारत स्टैंडर्ड्स में कन्वर्ट करने की बात कही गई है। साथ ही स्टेट्स को इनकरेज किया जाएगा आइकॉनिक टूरिस्ट सेंटर्स के डेवलपमेंट के लिए। इन सेंटर्स की रेटिंग्स की भी बात रखी गई है। आप माइक्रो उद्यमियों को इन मौकों के बारे में कैसे बताएंगे और साथ ही क्या ओडीओपी को भी टूरिज्म से कनेक्ट किया जा सकता है?
You will find that tourism is actually one of the most important sectors for employment creation for young people, for women, and, uh, in the local areas, in small towns and rural areas. The point is we have to be a little innovative in our thinking about this. For example, if you're talking about tourism, we must talk about, let's take uh, Vande Bharat or any kind of a, uh, a train or other kinds of, uh, you know, buses and uh, the mode of transportation we're talking about. At each of the touch points, uh, at each of the local stations and so on and so forth, there's so much opportunity to be able to encourage even artisans to bring their products in a way to display it. If you go to some of the uh, big uh, train stations uh, globally, you will find that literally you see the culture of the country within that train station. We can make this into a hub, a cultural hub. There's so many opportunities for local artisans to display their products. There's so much opportunity for commerce at these points in, in place.
Mukesh ji, MSMEs के लिए एक और खास एरिया है इलेक्ट्रिक व्हीकल इकोसिस्टम।
जैसे ये और एक्सपैंड और स्ट्रेंथन होता है, इसमें मैन्युफैक्चरिंग के साथ चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर में कई मौके हैं, इस पर आपकी राय?
तभी मुझे लगा था कि इसमें इतनी अपार संभावनाएं हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक व्हीकल तो आने ही आने हैं, चाहे वो कार हो, टू व्हीलर्स हों या बसेस हों। लेकिन जो चार्जिंग स्टेशन है, मैं देख रहा था एक डाटा कि तीस जून दो हज़ार तेईस को लगभग आठ हज़ार आठ सौ के करीब कुछ पब्लिक चार्जिंग स्टेशन हैं। और एक रिपोर्ट है उसके द्वारा बताया गया है कि दो हज़ार तीस तक थर्टीन लैक्स चार्जिंग स्टेशन की जरूरत पड़ेगी शायद पब्लिक प्लेसेस पे। तो आप हम समझ सकते हैं कि कितना बड़ा नंबर है ये और कितनी बड़ी संभावना है इससे। तो msmEs को ये शायद एक एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए भी, अपने एंटरप्रेन्योरशिप के लिए भी ये, और इस बजट में इसको दोहराया भी गया है, इनको तैयार हो जाना चाहिए, अपनी कमर कस लेनी चाहिए कि भैया अब ये चाहे इलेक्ट्रिक व्हीकल हो या छोटे रूप में वो चार्जिंग स्टेशंस लगा सके, उनके लिए काम करना है। बस इसमें सरकार से हमारी यही उम्मीद है कि इस पर जी एस टी में कुछ छूट दे दी जाए और साथ में अगर टाइमली एंड एडिक्वेट लोन मिल जाए इन msmEs को इन चार्जिंग स्टेशंस या ऐसे और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए एट अफोर्डेबल रेट, तो वो शायद एक बहुत बड़ा बूस्टर होगा।
आप देख रहे हैं SME express. हम ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, जल्द लौटते हैं। आप देख रहे हैं SME express. आज हम इंटरिम बजट पर फोकस कर रहे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। मुकेश जी, msmEs के लिए स्कीम्स तो कई हैं, लेकिन इसकी जानकारी उन तक नहीं पहुंच पाती है और जानकारी हो तो अवेल करने में चुनौतियां रहती हैं। आपका चेंबर msmEs के डोर स्टेप तक पहुंचकर उन्हें असिस्ट करेगा msme मित्रा के जरिए, इस बारे में बता सके।
जी हाँ, ये हमारे चैम्बर का एक बहुत ही बड़ा इनिशिएटिव है। देखिए, मुझे लगता है कि चाहे वो कोई भी रिपोर्ट हो, चाहे वो प्रधानमंत्री जी के अध्यक्षता में एक कमेटी बनी थी या यू के सिन्हा जी की कमेटी थी, हर कमेटी ने जिसने भी msmE की समस्याओं को देखने की कोशिश की, उन्होंने कहा कि जो सबसे बड़ी समस्या है वो ये है कि ये जो स्कीम्स हैं हैं तो बहुत बहुत अच्छी भी हैं, लेकिन जो msmEs हैं, खासतौर से दूर दराज में, छोटे कस्बों, गाँव, शहर में जो msmEs हैं और माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेज हैं, उन तक ये स्कीम सही तरह से पहुंच ही नहीं पाती। पहुंचती हैं तो उनको पता ही नहीं कि भाई हम इसको यूज कैसे कर सकते हैं। हमने कहा कि जब तक हम उनके डोर स्टेप पर जाकर उनको नहीं बताएंगे, क्योंकि वो तो हमेशा हर समय लगे रहते हैं, वो ही एक प्रोपराइटर है या एक अकेला व्यक्ति है। दूसरा, हमने इसमें ये कहा है कि msmE से एक भी पैसा ना तो चैम्बर और ना ये जो हमारे msmE मित्र हैं ये लेंगे।
लक्ष्मी जी, आप चलते हुए एंटरप्रेन्योर्स को नए दौर की तैयारियों के लिए क्या कहना चाहेंगे?
You know, for uh, micro entrepreneurs to survive and grow and thrive, you need three things. First, you need awareness and opportunities. Second, you need guidance and mentoring. Third, you need access to money and markets. But if you want to really make them as part of the value chain, a lot of, when you talk about micro, even a small is their, uh, you know, they, they are the supply to the small. The small is the supply to the medium, and the medium is supply to the large corporates. If you look at the entire value chain, I believe that there is a scope here for even the S M Es to help the micros in order to integrate them and become uh, part of uh, the supply chain.
Doctor Kumar, last word आपकी तरफ से।
तो मार्केट की कमी नहीं है, मार्केट में थोड़ा सा मार्केट इंटेलिजेंस की जरूरत है। हमें ये पता तो लगाना पड़ेगा कि अल्टीमेटली किन पॉकेट्स में, किन सेक्टर्स में, किन प्रोडक्ट्स में फ्यूचर मार्केट एक्सपैंड कर रही है और किस में शॉर्टेज है, किस में हम इंपोर्ट कर रहे हैं, ग्लोबली कौन से कंट्रीज किन प्राइसेस पे किस कंट्री से मटेरियल ले रहे हैं, क्या क्या प्रोडक्ट्स ले रहे हैं। तो ये एक इंटेलिजेंस कलेक्ट करने की जरूरत है।
तो SME express में अभी के लिए इतना ही। हमें ज्वाइन करने के लिए Lakshmi Venkataraman Venkatesan, founding and managing trustee, Bharatiya Yuva Shakti trust B Y S T, Mukesh Mohan Gupta, president C I M S M E और doctor H V Kumar, director external affairs, power to S M E. आप सभी का शुक्रिया, thank you. अगले सेशन में हम नई थीम के साथ आपसे मुलाकात करेंगे। फिलहाल नमस्कार।